Hello everyone, welcome back to Select IAS. दोस्तों, यहाँ पर हम ज्योग्राफी के घटना चक्र को डिस्कस कर रहे थे और लास्ट क्लास में हम डिस्कस कर रहे थे आपका प्रजाति और जनजातियों का टॉपिक। तो यहाँ पर हमने काफ़ी सारे क्वेश्चंस को डिस्कस किया था, लेकिन इस टॉपिक के कुछ क्वेश्चंस आपके रह गए थे जिन्हें हम आज की क्लास में कंप्लीट करेंगे और देन एक न्यू टॉपिक को हम फिर स्टार्ट करेंगे। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। क्लास को स्टार्ट करने से पहले आपको बता दें कि ज्योग्राफी के घटना चक्र की सभी क्लासेस की प्लेलिस्ट इसी चैनल पर बना दी गई है, तो आप एक बार प्लेलिस्ट को ज़रूर देखें क्योंकि वहाँ पर आपको शुरू से लेकर आखिर तक सभी वीडियोस आसानी से मिल जाएंगी। देखिए, ज्योग्राफी के अलावा हम साइंस और पॉलिटी के घटना चक्र को भी डिस्कस कर रहे हैं, तो आप इनकी क्लासेस को भी देख सकते हैं, इनकी भी प्लेलिस्ट बना दी गई है। चलिए फिर शुरू करते हैं। देखिए, यहाँ पर आप देख सकते हैं 55 क्वेश्चंस हमने लास्ट क्लास में डिस्कस कर लिए थे, तो आप इनके लिए लास्ट वीडियो को ज़रूर देखें। आज हम इससे आगे की बात करेंगे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने 56 क्वेश्चन यहाँ पर आप देख सकते हैं। यहाँ पर आपसे पूछा गया है, भारत के चांगपा समुदाय के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो यहाँ पर आपको भारत के चांगपा समुदाय के बारे में विचार करना है। तो सबसे पहला कथन यहाँ पर दिया गया है कि वे मुख्यतः उत्तराखंड राज्य में रहते हैं। दूसरा कथन है, वे अच्छे किस्म का ऊन देने वाला पश्मीना बकरों बकरियों को पालते हैं। तीसरा कथन है, उन्हें अनुसूचित जनजातियों की श्रेणी में रखा जाता है। आपको बताना है यहाँ पर कौन सा कथन आपका सही होगा। तो यहाँ का सही आंसर है ऑप्शन बी, केवल दो और तीन कथन ही आपको यहाँ पर सही दिए गए हैं। एक बार फिर से देखिए, भारत के चांगपा समुदाय वे अच्छे किस्म का ऊन देने वाली पश्मीना बकरों बकरियों को पालते हैं, उन्हें अनुसूचित जनजातियों की श्रेणी में रखा जाता है। तो ये दो और तीन कथन यहाँ पर चांगपा समुदाय के बारे में सही दिया गया है, इन्हें आपको ध्यान रखना है। देखिए, यहाँ पर आप थोड़ा और जान सकते हैं। चांगपा तिब्बतीय प्रजातीय समूह की अर्ध खानाबदोश प्रजाति है जो मुख्यतः लद्दाख के जास्कर क्षेत्र में पाई जाती है। इस समुदाय का मुख्य व्यवसाय पशुपालन है। इन्हें पहाड़ी ढालों पर मवेशियों और पश्मीना बकरों बकरियों के झुंड के साथ अक्सर देखा जाता है। वर्ष 2001 में इन्हें अनुसूचित जनजातियों यानी कि एसटी की श्रेणी में वर्गीकृत किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, नीचे लिखे राज्यों और जनजातियों के युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है। तो यहाँ पर आपको गलत युग्म को पहचानना है। इसका सही आंसर ऑप्शन डी होगा, मध्य प्रदेश लंबाड़ा। तो यहाँ पर आपका ये गलत युग्म दिया गया है, बाकी सब यहाँ पर सही है जिन्हें आप देख सकते हैं। मीरी जनजाति आपकी असम में पाई जाती है, कोन्यक जनजाति नागालैंड की है, अपतानी जनजाति अरुणाचल प्रदेश की है और लंबाड़ा जनजाति का संबंध आंध्र प्रदेश से न होकर मध्य प्रदेश से है, इसे आपको ध्यान रखना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, निम्न में से कौन एक सुमेलित नहीं है? तो सही आंसर ऑप्शन डी होगा, जुलू ओडिशा। ये आपका सही सुमेलित नहीं है, बाकी सब यहाँ पर सही सुमेलित है। शेरपा जनजाति यह आपकी नेपाल की है, थारू जनजाति उत्तराखंड की है, टोडा जनजाति दक्षिण भारत में पाई जाती है, जबकि जुलू जनजाति भारत के ओडिशा से नहीं बल्कि दक्षिण अफ्रीका में निवास करने वाली जनजाति है। आपको याद रखना है, जुलू जनजाति दक्षिण अफ्रीका में निवास करने वाली जनजाति है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, सही जोड़े बनाइए। आपको यहाँ पर सही जोड़े बनाने हैं। छिंदवाड़ा, मंडला, झाबुआ, शिवपुरी, भील, भारिया, गोंड, सहरिया, इन जनजाति को आपको सही मिलान करना है। देखिए सही आंसर यहाँ पर आपका ऑप्शन सी होगा। ऑप्शन सी आपका यहाँ पर सही आंसर है, तो आप इनका मिलान कीजिए। देखिए छिंदवाड़ा किससे मिलेगा? ये भारिया जो आपका छिंदवाड़ा जो है ये मिलेगा आपका भारिया से। देन मंडला आपका मिलेगा गोंड जनजाति से, झाबुआ आपका मिलेगा भील जनजाति से और शिवपुरी आपका मिलेगा सहरिया जनजाति से। तो इन्हें आपको एज इट इज याद कर लेना है। देखिए यहाँ पर भी आप सही सुमेल देख सकते हैं, छिंदवाड़ा, भारिया, मंडला, गोंड, झाबुआ, भील, शिवपुरी, सहरिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, निम्नलिखित जनजातियों में से कौन सा भारत के अंडमान और निकोबार द्वीप समूह की मूल निवासी नहीं है? सही आंसर ऑप्शन बी होगा, रेंगमा। आपको याद रखना है, भारत के अंडमान और निकोबार द्वीप समूह की मूल निवासी नहीं है, तो ये तो हो गई आपकी रेंगमा, लेकिन जो बाकी सब है वो आपकी अंडमान और निकोबार द्वीप समूह की मूल निवासी जनजाति है। हालचू, ओंजे और सोमपेन ये आपकी कहाँ पर रहती है? अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में। देखिए रेंगमा एक नागा जनजाति है जो नागालैंड और असम में पाई जाती है। हालचू, ओंजे, सोमपेन अंडमान और निकोबार द्वीप समूह की मूल निवासी है। निकोबारी लोग स्वयं को हालचू कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, निम्नलिखित केंद्र शासित प्रदेशों में से ओंजे जनजाति के लोग किसमें रहते हैं? सही आंसर ऑप्शन ए होगा, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में। अभी हमने देखा था ओंजे जनजाति, तो ओंजे जनजाति कहाँ रहती है? यह आपकी अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में रहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, निम्नलिखित स्थानों में से कहाँ सोमपेन जनजाति पाई जाती है? तो सोमपेन जनजाति आपकी निकोबार द्वीप समूह में पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जारवा जनजाति पाई जाती है, तो जारवा जनजाति आपकी निकोबार द्वीप पर पाई जाती है, इसे आपको ध्यान रखना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं जारवा जनजाति अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह की एक प्रमुख जनजाति है। यह भारत की सर्वाधिक आद जनजाति है। यह जनजाति दक्षिण एवं मध्य अंडमान द्वीपों के पश्चिमी तटों पर पाई जाती है। इनके संरक्षण के लिए सरकार द्वारा जारवा संरक्षित क्षेत्र का निर्माण किया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, जारवा जनजाति के लोग जो हाल में चर्चा में रहे कहाँ के निवासी हैं? सही आंसर ऑप्शन डी होगा अंडमान निकोबार। तो जारवा जनजाति के लोग अंडमान निकोबार के निवासी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, निम्नलिखित राज्य और केंद्र शासित राज्यों में जारवा जनजाति का निवास स्थान कहाँ है? सही आंसर ऑप्शन डी होगा अंडमान और निकोबार। तो जारवा जनजाति का निवास स्थान अंडमान और निकोबार में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की सर्वाधिक आद जनजाति है। सही आंसर ऑप्शन बी होगा जारवा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, मंगानियार के नाम से जाना जाने वाला लोगों का समुदाय। सही आंसर ऑप्शन बी होगा पश्चिमोत्तर भारत में अपनी संगीत परंपरा के लिए विख्यात है। तो आपको ध्यान रखना है, मंगानियार के नाम से जाना जाने वाला लोगों का समुदाय पश्चिमोत्तर भारत में अपनी संगीत परंपरा के लिए विख्यात है। यहाँ पर आप देख सकते हैं मंगानियार राजस्थान के रेगिस्तानों में निवास करने वाला मुस्लिम समुदाय है जो अपनी संगीत परंपरा के लिए विख्यात है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 69, निम्नलिखित में से कौन आदिम जनजाति है? सही आंसर ऑप्शन डी होगा कोरवा। देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं झारखंड की 32 जनजातियों में से 8 जनजातियां आदिम जनजाति समूह प्रिमिटिव ट्राइब ग्रुप्स में आती हैं। इनमें असुर, बिरहोर, बिराजिया, कोरवा, परहिया, बैगा, सबर, माल पहरिया और सोरिया पहरिया शामिल हैं। झारखंड की कुल जनसंख्या का 27% भाग जनजातियों का है। वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार आदिम जनजातियों की जनसंख्या 2.23 लाख है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झूमिंग करते हैं। तो झूमिंग कौन करते हैं? सही आंसर ऑप्शन बी होगा खासी जनजाति। खासी जनजाति द्वारा व्यापक स्तर पर झूमिंग कृषि, जो एक प्रकार की स्थानांतरण कृषि है, की जाती है। इसे आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कत्था बनाने वाली अनुसूचित जनजाति कौन है? सही आंसर ऑप्शन सी होगा खैरवार। कत्था बनाने वाली अनुसूचित जनजाति खैरवार है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कत्था बनाने वाली अनुसूचित जनजाति खैरवार है। चूंकि कत्था को खैर भी कहा जाता है, इसलिए माना जाता है कि इसी के नाम पर इस जनजाति का नाम खैरवार पड़ा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, यहाँ पर आपको दो सूची दी गई है, एक तरफ जनजाति दूसरी तरफ निवास स्थल दिया गया है। देखिए आपको इनका मिलान करना है, तो यहाँ पर सही आंसर आपका ऑप्शन बी होगा। ऑप्शन बी सही होगा और सही सुमेल भी आप यहाँ पर डायरेक्टली देख सकते हैं, आप इन्हें एज इट इज याद कर लीजिए। एक तरफ जनजाति दूसरी तरफ राज्य दिए गए हैं। संथाल जनजाति कहाँ की है? तो ये आपकी झारखंड की है। भील जनजाति कहाँ की है? ये राजस्थान की है। टोडा जनजाति तमिलनाडु की है। जारवा जनजाति अंडमान एवं निकोबार की है। इसे आपको ध्यान रखना है।
देखिए 73 क्वेश्चन है आपके सामने, कुडूख बोली कौन बोलते हैं? सही आंसर ऑप्शन सी होगा उराव जनजाति। उराव जनजाति कुडूख बोली बोलती है, कुडूख द्रविड़ परिवार की बोली है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, कौन से राज्य में हलाम नोटिया जनजाति मुख्य रूप से पाई जाती है? सही आंसर ऑप्शन सी होगा त्रिपुरा। त्रिपुरा राज्य में हलाम नोटिया जनजाति मुख्य रूप से पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो सूची यहाँ पर दी गई हैं, इनका मिलान आपको करना है। देखिए इसका सही आंसर ऑप्शन डी होगा और सही सुमेल हम डायरेक्टली देखेंगे क्योंकि हमें इसे डायरेक्टली याद करना है। देखिए एक तरफ जनजाति, दूसरी तरफ प्रदेश दिए गए हैं। गद्दी जनजाति कहाँ की है? हिमाचल प्रदेश की। टोडा जनजाति तमिलनाडु की है, खासी जनजाति मेघालय की है और नागा जनजाति आपकी मणिपुर की है। इन्हें आप ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट है आपका, किस जनजाति में रसोई घर जिसे लाल बंगला कहते हैं पाया जाता है? तो यह आपका भुंजिया जनजाति में पाया जाता है। सही आंसर ऑप्शन बी होगा। भुंजिया जनजाति में रसोई घर को लाल बंगला कहा जाता है। यह रसोई घर लाल मिट्टी से बनाया जाता है तथा इसके लाल रंग के कारण इसे लाल बंगला कहा जाता है। नेक्स्ट है आप 77 क्वेश्चन, किस जनजाति की आजीविका पारंपरिक रूप से बांस पर आधारित है? सही आंसर ऑप्शन सी होगा कमार जनजाति। कमार जनजाति की आजीविका पारंपरिक रूप से बांस पर आधारित है। ये बांस से निर्मित हस्तशिल्पों का विक्रय कर अपनी आवश्यकताएं पूर्ण करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस विशेष पिछड़ी जनजाति की जनसंख्या छत्तीसगढ़ में सर्वाधिक है? सही आंसर ऑप्शन सी होगा बैगा जनजाति। तो बैगा जनजाति की जनसंख्या छत्तीसगढ़ में सर्वाधिक है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, बिलमा नृत्य किस जनजाति के द्वारा किया जाता है? तो बिलमा नृत्य बेसिकली बैगा जनजाति के द्वारा किया जाता है, इसे आप यहाँ पर देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 80 क्वेश्चन आपके सामने है, गोदना गोदने वाली अनुसूचित जनजाति कौन है? सही आंसर ऑप्शन ए होगा ओझा जनजाति। ओझा जनजाति को गोदना गोदने वाली अनुसूचित जनजाति के रूप में जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? तो यहाँ पर जनजाति और उपजाति दी गई हैं, इनको आपको बताना है कौन सा गलत है। सही आंसर सी और डी होगा, ये आपका दोनों ही यहाँ पर सुमेलित नहीं है, तो ये आपका यहाँ पर गलत हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं गोंड जनजाति की उपजाति हैं प्रधान, अगरिया, ओझा, नगारची, सोलहास। बैगा जनजाति की उपजाति हैं बिझवार, नहार, भरोतिया, नरोतिया, राय बहना, कद बहना, जबकि पटलिया भील जनजाति की उपजाति है तथा महार अनुसूचित जाति है। नहाला, बवारी, बोडोयो एवं मोवा सिरुमा कोरकू की उपजातियां हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने यहाँ पर दिया गया है, निम्न में से जनजाति और राज्य की कौन सी जोड़ी सही नहीं है? सही आंसर ऑप्शन डी होगा टोडा जनजाति केरल। ये आपका यहाँ पर गलत दिया गया है, बाकी सभी सही हैं।
भील जनजाति गुजरात में, गद्दी हिमाचल प्रदेश, कोटा तमिलनाडु, ये आपका सही है। देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं भील जनजाति आपकी कहाँ पर मिलती है, यह आपकी गुजरात, कर्नाटक, मध्य प्रदेश, राजस्थान में मिलती है। गद्दी जनजाति हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर में मिलती है। कोटा जनजाति तमिलनाडु में मिलती है। टोडा जनजाति भी तमिलनाडु की ही जनजाति है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, भरमौर जनजातीय क्षेत्र किस प्रांत में स्थित है? सही आंसर ऑप्शन बी होगा, हिमाचल प्रदेश। यहाँ पर आप देख सकते हैं भरमौर जनजातीय क्षेत्र हिमाचल प्रदेश में स्थित है। समन्वित जनजातीय विकास परियोजना भरमौर का मुख्यालय शिमला में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, दो सूची आपको दी गई है। देखिए आदिवासी यहाँ पर आपको बताए गए हैं भील, गोंड, लिम्बूस, कोनियोक, आपको इनका मिलान करना है। यहाँ पर सही आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा और सही सुमेल आप यहाँ पर देख सकते हैं। चलिए समझते हैं। देखिए भील जनजाति आपकी राजस्थान में, गोंड जनजाति छत्तीसगढ़ में, लिम्बूस जनजाति सिक्किम की है और कोन्याक जनजाति नागालैंड की है। देखिए भील जनजाति राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश आदि राज्यों में भी पाई जाती है, इन्हें आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, यहाँ पर आपको बताना है निम्न में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है। तो देखिए सही आंसर ऑप्शन सी होगा, खस जनजाति अरुणाचल प्रदेश, ये आपका सही सुमेलित नहीं है, बाकी सब यहाँ पर सही सुमेलित दिया गया है। तो आप यहाँ पर इनको भी याद करेंगे। अंगामी जनजाति नागालैंड की है, बिरहोर जनजाति झारखंड की है, टोडा जनजाति तमिलनाडु की है। चलिए देखते हैं खस जनजाति कहाँ की है। तो खस जनजाति की अवस्थिति भारत के उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर राज्य और केंद्र शासित प्रदेश में है, इन्हें आपको ध्यान रखना है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, तमरिया जनजाति भारत के निम्नलिखित किस राज्य में पाई जाती है? सही आंसर ऑप्शन सी होगा, झारखंड राज्य में। आपको याद रखना है तमरिया जनजाति भारत के झारखंड राज्य में पाई जाती है। चलिए इसे थोड़ा सा समझते हैं। देखिए तमरिया जनजाति भूमिज जनजाति की उपजाति है जो मुख्यतः झारखंड एवं ओडिशा में पाई जाती है। 28 नवंबर 2019 की स्थिति के अनुसार झारखंड में तमरिया या तमड़िया जनजाति को अनुसूचित जनजाति सूची में मुंडा जनजाति के समानार्थी शामिल किया गया था। बस आपको यहाँ पर इतना याद रखना है कि तमरिया जनजाति ये आपकी झारखंड की है। देखिए तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपका जो प्रजाति जनजातियों का यहाँ पर क्वेश्चन आपका चैप्टर था वो यहाँ पर आपका कम्प्लीटली यहाँ पर वो समाप्त हो जाता है। देखिए नेक्स्ट टॉपिक हमारा भाषाएं होगा। भाषा से रिलेटेड जितना भी प्रीवियस ईयर में आपसे क्वेश्चन पूछा गया है इसे हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे।
तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को आज की वीडियो में डिस्कस किया है। देखिए आज की वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट थी आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ, पॉइंट ऑफ व्यू से, अगर आपने इसे पूरा देखा है। इसी के साथ फ्रेंड्स अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो आपको लास्ट वीडियो को भी ज़रूर देखना है। वहाँ पर भी हमने जनजातियों से रिलेटेड काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस किया था। अगर आप उसे और इस दोनों वीडियो को मिलाकर देखते हैं तब आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल साबित होगी। तो नेक्स्ट क्लास में हम भाषाओं से रिलेटेड क्वेश्चंस को डिस्कस करने वाले हैं। आपको इन इस वीडियो को ज़रूर देखना है। ये सीरीज़ आपकी कंटिन्यू रहेगी। यहाँ पर हम ज्योग्राफी के घटना चक्र को डिस्कस कर रहे हैं, पॉलिटी और साइंस के घटना चक्र को भी डिस्कस किया जा रहा है, तो आप इनकी प्लेलिस्ट को भी ज़रूर देखें। इसके अलावा तो फ्रेंड्स इसके अलावा अगर आप इस चैनल पर नए हैं आपको चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, वीडियो को लाइक और शेयर करना है। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much friends for watching the class. Keep watching, please like, share and subscribe. Thank you.